तो ये हम लिखते हैं कूलाम का नियम। ये है कूलाम का नियम। तो कूलाम का नियम क्या कहता है? किन्हीं दो बिंदु आवेश, तो चलिए देखते हैं क्या है। यहाँ पर हमने एक बिंदु आवेश Q1 लिया है और यहाँ पर हमने एक बिंदु Q2 लिया है। तो किन्हीं दो बिंदु आवेश, एक बिंदु आवेश Q1 है और एक बिंदु आवेश Q2 है, तो किन्हीं दो बिंदु आवेशों के बीच लगने वाला आकर्षण या प्रतिकर्षण बल तथा इनके बीच की दूरी, इनके बीच की दूरी है आर, तो इनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो चलिए हम लोग लिखते हैं यहाँ, किन्हीं दो, किन्हीं दो बिंदु आवेशों, किन्हीं दो बिंदु आवेशों के मध्य लगने वाला आकर्षण या प्रतिकर्षण बल, लगने वाला आकर्षण या प्रतिकर्षण बल आवेशों के, आवेशों के, के गुणनफल, आवेशों के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती होता है। होता है तथा उनकी, उनकी, उनकी बीच की दूरी, उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो यहाँ पर हमने एक बिंदु आवेश Q1 लिया और यहाँ पर हमने एक बिंदु आवेश Q2 लिया और इन दोनों के बीच की दूरी R है। तो अब हम लोग मानते हैं यहाँ, माना, माना दो बिंदु आवेश, माना दो बिंदु आवेश Q1, Q1 व Q2 है।
जिनके बीच की दूरी जिनके बीच की दूरी आर है तथा इसके मध्य लगने वाला बल F है, तो कूलाम के नियम से, तो नियमानुसार नियमानुसार क्या होगा, यहाँ पर लगने वाला बल F है तो F proportional Q1 Q2, ये इसको हम लोग समीकरण एक नाम दे देते हैं। अब यहाँ पर दूसरा तथ्य क्या कहता है कि कि बिंदु आवेशों के बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो यहाँ क्या लिखेंगे, F proportional एक बटे आर के वर्ग तथा इनके बीच की दूरी Q1 और Q2 के बीच की दूरी R है और R का वर्ग के अनुक्रम के व्युत्क्रम अनुपाती है। ये समीकरण दो नाम दे देते हैं। अब इन दोनों को अब हम लोग संयुक्त रूप से लिखते हैं। संयुक्त रूप से लिखने पर, संयुक्त रूप से लिखने पर क्या होगा, संयुक्त रूप से लिखेंगे तो F proportional Q1 Q2 proportional एक बटे आर का वर्ग। अब हम लोग प्रोपोर्शनल, अब हम लोग Q1 Q2 अब इसको एक साथ लिख देते हैं। क्या होगा, F proportional Q1 Q2 बटा आर का वर्ग। अब हम लोग प्रोपोर्शनल हटाएंगे और K लगाएंगे, बराबर K यहाँ पर हो गया Q1 Q2 बटा आर का वर्ग। ठीक है, अब हम लोग आगे हल करते हैं। अब हम लोग यहाँ पर ये निकाले हैं, अब इसके आगे हल करते हैं। जहाँ जहाँ के अनुपातिक अनुपातिक नियतांक अनुपातिक नियतांक है जिसका मान जिसका मान पद्धतियों पर निर्भर करता है, जिसका मान पद्धतियों पर निर्भर करता है।
निर्भर करता है। तो सबसे पहला पद्धति हम निकालेंगे यहाँ पर सीजीएस पद्धति। सीजीएस पद्धति तो आप सभी जानते ही होंगे। तो हम लोग यहाँ पर सीजीएस पद्धति में निकालने वाले हैं। सीजीएस पद्धति में हम लोग यहाँ पर के का मान जो है के बराबर एक लेने वाले हैं। तो अब यहाँ पर हम लोग सूत्र में मान भरते हैं, अभी आया है, और के के जगह में अपने को एक रख देना है। यहाँ पर एक रखेंगे और यहाँ पर Q1 Q2 बटा आर का वर्ग हो गया। तो यहाँ पर हमें क्या मिला, F बराबर Q1 Q2 बटा आर का वर्ग। ये होता है डाइन, इसका मात्रक होता है डाइन। अब हम लोग दूसरा निकालेंगे एसआई मात, एसआई पद्धति में। एसआई पद्धति में एसआई पद्धति में हम लोग के का जो मान है एक बटा फोर पाई एप्सिलॉन जीरो लेंगे। इसके बराबर में हम लोग नौ गुणा दस के घात नौ, दस के घात में नौ भी ले सकते हैं। तो जहाँ ये एप्सिलॉन, जहाँ ये एप्सिलॉन, जहाँ एप्सिलॉन जीरो वायु या निर्वात में, वायु या निर्वात में निरपेक्ष विद्युतशीलता है, विद्युतशीलता है। तो अब हम लोग यहाँ पर सूत्र में फिर से रख देते हैं मान F बराबर K के जगह में हमें रखना है फोर पाई एप्सिलॉन जीरो डॉट, यहाँ पर लगाते हैं Q1 Q2 बटा आर का वर्ग। तो ये न्यूटन है, ये हमारा सूत्र निकल चुका है। या अगर आप लोग या भी लिख सकते हैं, या F बराबर, यहाँ पर हमने K के जगह में एक बटा एप्सिलॉन जीरो रख दिया है, इसके जगह में आप ये भी रख सकते हैं नौ गुणा दस के घात नौ और Q1 Q2 बटा आर का वर्ग। ये सूत्र भी आप रख सकते हैं। ये हमने कूलाम का नियम सिद्ध कर लिया। यहाँ पर हमें ये K का मान निकल गया। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर हमने पहले F का मान निकाला जहाँ के क्या है, जहाँ के अनुपातिक नियतांक है जिसका मान पद्धतियों पर निर्भर करता है। फिर इसी मान पर पहले हमने सी जी एस पद्धति में निकाला, सी जी एस पद्धति में हमने के का मान एक रखा, उसके बाद मान को रख दिए, उसके बाद ये निकल गया एफ बराबर क्यू वन बट क्यू टू बटा आर टू। अब हमने ये सही पद्धति में के का मान लिया एक बटा फोर पाई एप्सिलॉन जीरो बराबर नौ गुणित दस के घात नौ। तो जहाँ एप्सिलॉन जीरो जो है वायु और निर्वात में निरपेक्ष विद्युतशीलता है, तो हमने फिर से सूत्र में मान को रख दिया एफ बराबर एक बटा four pi epsilon zero dot Q one Q two बटा are to का वर्ग न्यूटन। ये हमारा सूत्र यहाँ पर सिद्ध हुआ। अगर आप एक बटा फोर पाई एप्सिलॉन जीरो नहीं लिखते हैं तो नौ गुणित दस के घात नौ dot Q one Q two बटा आर का वर्ग भी लिख सकते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही।